समण संका पाँचवा सुनहरा नियम है अमत्त नियम, अमर नियम, गोल्ड़नियम, इम्मोर्टल नियम, इम्मोर्टल रूज मंच माला पतिठ्ठा यानि प्रतिष्ठा पद कभी नहीं यानि पद, मंच, माला, पतिठा, पतिठा कभी नहीं चार चीजों के लिए उसमें मना किया गया है पद है, मंच है, माला है और पतिठा है पद जो होता है, पुराने समय में जो पद बोलते थे वो एक किरिया है, किरिया मतलब करने के लिए काम पद का मतलब होता था तू गो यानि जाना पर पद को जब नाउन में संग्या में बदला गया तो पद को जो अर्थ दिया गया वो दिया गया कदम या आप कह सकते हैं कि आइडियोलोजी यानि कि कोई जैसे बोलते हैं हम चार पद हैं ये या दो पद हैं चार पद की गाथा है मतलब वो बात चार पदों में कही गई है चार बातों में कही गई है चार लाइन में कही गई है तो जब हम पद की बात करते हैं पराने समय की तो कहते हैं इसके पद देखो क्या है यानि इसके कदम देखो, यानि ये चलता कैसे है, यानि ये किस विचार पर चलता है, इसका विचार क्या है, क्योंकि पद का मतलब पैर नहीं होता, पैर को पाली के अंदर पाद बोलते हैं, पाद, और पाद का मतलब टांग है, पैर है, पाओ है, पर जो पाद है, उसका मतलब पद नहीं होता, पद अलग होता है, पाद अलग होता है, पर बहुत साई लोग इसको पद समझ लेते हैं, जब चरण पादू का बोलते हैं, तो चलने के पैर बोलते हैं, चरण पादू का मतलब चलने वाले पैर, और पादू का माने जो उसमें सहयोगी है, यानि चपल या खड़ जो भी है तो चरण पादू का बोलते हैं पर जब चरण पद बोलते हैं तो इसका मतलब होता है चलने की रास्ति तो चरण पाद और चरण पद में जमिन आस्मान का अंतर है चरण पद हो गया चलने की पैर और चरण पद हो गया चलने की पैर और चरण पद हो पैर या उनके खड़ाओ या उनके खड़ाओ तो उनके पास थे नहीं नंगे पैर चलते थे पर खड़ाओ जैसी आकरती बनाई हुई है पत्थरों पे इसको कहते हैं यह बुद्ध के पाद है यानि बुद्ध के पैर है वो बुद्ध के पैर से पूजने से कोई कोई लियान कि हम बुद्ध की पदिक्खा कर रहे हैं पदिक्खा का मतलब है पद माने विचार आइडिलोजी और दिक्खा माने देखना यानि उनके विचार आइडिलोजी को जो उन्होंने दिया है उसको देखना उसको पदिक्खा बोलते हैं पदिक्षा भी बोलते हैं कुछ लोग उस उसको अधिकारी बना देते हैं चाहें वो कुछ जानता हो या ना जानता हो चाहें उसे पद के वारे में कुछ पता हो या ना हो बस वो अधिकारी बन गया और अधिकार का इस्तिमाल करता है. वो एक विशेष रूप का, विशेष अधिकार वाला העम आदमियों के बीच में विशेष आदमी बन जाता है जो विशेस अधिकार रखता है उसको पद और पदवी बोले लगे उससे क्या हुआ कि पद और पदवी जिसको देते हैं वो व्यक्ति खास हो जाता है आम व्यक्ति से खास बन जाता है किया कुछ नहीं बस एनाउंस कर दिया कि आज से ये अधिकारी होगे आज से पद का काम होता है जो चलता है आजकल के समय पर इन चीजों से पद से मंच से माला से या पतिष्टा से कितना लाब होता है कितनी हानी होती है ये संग के लिए क्यों जहरिले हैं और लोग इसका कैसे इस्तमाल करते हैं और ये कितने बड़े हतियार है किसी संग को खतम करने के किसी संग्ठन को खतम करने के लिए और यह कितने बड़े हतियार है अपने संग को बचाने के लिए अपने संग्ठन को बचाने के लिए यह सोचने वाली बात है क्योंकि यह ऐसा हतियार है जो दौनों तरफ काम करता है यह आपके संग्ठन को बचा भी सकता है और यह आपके स काम के या कोई सिफारिश से या किसी और तरीके से या साम, दाम, दंड, भेज, छल, कपड़ से कोई पद दिया जाता है जो उसका अधिकारी नहीं होता है तो जो लोग उसके अधिकारी होते हैं वो लोग काम करना बंद कर देते हैं वो लोग विरोध में आ जाते हैं और वो स कर दो जो लोग होते हैं उनको बड़े कार वाले जो लोग है वह च्छोटे आदो तोह love करते हैं तो इसके यूग आज़िकार मिलना चाहिए ज्यादा काम का ज्यादा महत का जोने है FIR नहीं मिलता दो दिम्राइज हो जाते हैं और वो डिप्रेसन में आ जाते हैं या तो वो काम करना बंद कर देते हैं या विरोध में आ जाते हैं या शांत पड़ जाते हैं पर वो मन लगा के काम नहीं करते क्योंकि उनको उनकी मेहनत का योग्य अधिकार नहीं मिला ऐसे सरकारी महाकमा में बहुत सारे खिस्सें हैं जब मैं जब रिजर्व लोगों के ने बहुत महनत ची और बहुत काम किया पर उनकी शियार उनकी जो confidential report है उसको खराब कर दिया गया या उनको टाइम से अधिकार नहीं नहीं दिया गया वो पद नहीं दिया गया जिससे वो छे होगे सरकारी पोस्टों में ऐसा चलता है सरकारी पदों में ऐसा चलता है सामाजिक पदों के अंदर जो व्यक्ति डिजर्व करते हैं और जो व्यक्ति इसको लायक हैं उनको वो अस्थान नहीं दिया जाता वो दिया जाता कि वो काम किया जाए और जो ऐसे लोग हैं जो डिजर्व नहीं करते जो काम जानते नहीं जो काम को सोचते नहीं उनको सिर्फ इस लिए कि वो हमारे गुलाम रहेंगे हमारे रिस्तदार हैं या हमको पैसा कमा के देंगे या हमको चंदा देंगे या हमारे नीचे रहेंगे, या हमारी बात मानेंगे, या हमारी चलाएंगे, या हमारे अधिकार में रहेंगे, उन लोगों को वो पद दिये जाते हैं, छाट-छाट कर दिये जाते हैं, ये सामाजिक संग्ठनों में सम्में चलता है, वैसे ही जितने भी जो छोटे-मोटे महले या छोटी- देने के लिए वहां किसी को मानने के लिए और किसी को आमानने करने के लिए पद का डिस्ट्रिबुशन किया जाता है और उसको घुज़त करते हैं कि यह विक्ति ऐसा है कैई वार जो नालायक आदमी होता है उसको पंचायत का मुख्या बना देते हैं किसी सरावी कबाबी को बना देते हैं सिर्फ इसलिए कि ताकि अच्छे लोग डिम्राइज हों और अच्छे लोग बोलते नहीं तो पद का दोधारी इस्तमाल होता है लोगों को खतम करने के लिए बुद्ध के समय में बुद्ध ने इन सब बातों को बहुत अच्छी तरह से गहनता से अध्धन किया इसलिए भिक्कु संग में और भिक्कु संग से पहले जो समण संग था उसमें कहीं कोई पद नहीं मिलता उसमें कहीं कोई पोश्ट नहीं मिलती उसमें कोई विसे सा अधिकार नहीं मिलता उसमें कोई अधिकार ही नहीं है उसमें जो व्यवस्था थी वो व्यवस्था टेंपरिरी रूप से अस्थाई रूप से बनाई जाती थी और अस्थाई रूप की जो व्यवस्था है बस काम खतम होने के बाद में वो व्यस्ता खतम हो जाती थी वहां कोई ऐसे नहीं होता था कि कोई आदमी पद ले के पूरा जीवन पर बैठा हुआ है और पद लेने के बाद में वो लगता लोगों पे धोस रहा है और धक्या रहा है इसलिए पद और पोश्ट का जो मानता थी नहीं आता था लोग किसी भी व्यक्ति को और नीचा नहीं मानते थे जब तक काम करता था और जैसी वह काम करके शकॉत रूप से जो शॉल ठाई रोप से इसकी स्टाई था हो और आंदमी बन जाता था यह उसके मंन में भी रहता है इसी बात को जो विपसना के आचारे हैं सत्यनारण गोनका जी उन्होंने विपस्टना के सिस्टम में इसको लागू किया उन्होंने बहुत सारी विपस्टना के टीचर बनाए पर उन्होंने जो एजूकिस्टन वहां दी वो सारी वही है जो विपस्टना के बुद्ध के नियम पे आधारित है पर वहा सवालों के जवाब देने के लिए और उनको कंडेक्ट करने के लिए उस विवस्था को चलाने के लिए वो अस्थाई टीचर रखते हैं वो टीचर आते हैं जब तक वो वहां बारे दिन तक सिखाते हैं वो वहां टीचर रहते हैं और जब जैसे बारवा दिन होता है और विप कर लेते हैं उनका विड डो का नियम बनाया है ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति हमेशा के लिए टीचर का उपाधी बनता रहे पर यहां भारत के अंदर जब हमारे संग को तोड़ा गया तो इस हतियार का इस्तमाल किया गया और इस हतियार के अपनी मर्जी से संख्ठर बनाया, उसने एक पद्वी अपनी पर्मानेंट कर ली, उसने संस्थापक अध्ष्ष का जो तमगा है वो मर्ते दम तक नहीं छोड़ा, और किताबों में लिखके चला गया, कि मैं इसका संस्थापक अध्ष्ष हूँ, और संस्थापक अध्ष्ष का रुत्वा बड़ा अजीब होता है, और ऐसे लाखो संस्थापक अध्ष्ष्ष्ष्ट गली में धखके खाते घूम रहे हैं, कोई पूस्ता नहीं, वैसे ही जो कोई आदमी अगर गाओं का प्रधान चुना जाता है तो वो प्रधानी से जब हटता है तो कौमन आदमी नहीं बन पाता वो खतम हो जाता है फिर उसे लोग प्रधान जी कहते रहते हैं उसको एक्स प्रधान में नहीं कहते हैं उसको एक्स प्रधान करना भी ख्राब लगता है उसको प्रधान जी कहते हैं वैसे ये बीमारी आज के समय जो MLA MP है जो मिनिश्टन है जो एक वार बन जाते हैं वो फिर समाज के काम के नहीं रहते हैं अगर कोई MLA MP बन गया कोई अगर कहीं प्रमुक बन गया तो वो आज दर्दबादे में रहता है उसका नुकसान ये होता है कि वो समाज से कट जाता है क्योंकि समाज में जहां जाएगा वो पुराना जो रुत्वा है उसके हिसाब से बात करता है रिटायर होने के बाद वो पूरी जिंदगी अपने पद को लेके ही बठा रहता है जब तक मरना जाए मैं ये था, मैं वो था, मैं ये था, मैं वो था बात सुरूख बात में करेगा, पहले अपनी पद पुईशन बताएगा मेरा ये पद है, मेरा ये पुईशन है ये अतनी बड़ी बिमारी है कि इससे लाखों लोग समाज के खतम हो गए पद से, सिर्फ पद से, जिनके पास पद आके चले भी गए वो भी लेके ढो रहे हैं, और वो ना नीचे बैटने को त्यार होते हैं ना common लोगों में आने को त्यार होते हैं, ना आम सभा में आने को त्यार होते हैं, उनको बुलाओगे, उनको मान सम्मान दोगे, उनको फूल दोगे, उनको गुच्छा दोगे, उनको माला दोगे, उनको टोपी दोगे, उनको गमशा दोगे, उनकी वहवा करोगे, उनकी स्प हासिल की और जो साधरन समाज से आगे के लोग थे वो समाज के काम नहीं आए पर जो दूसरे लोग हैं जो विरुद हमारे काम करते हैं उनका व्यक्ति रिटायर होने के बाद में या MLA MP की पोश्ट जाने के बाद में या कोई पद जाने के बाद में वो सीधा-सीधा उनका संग जोइन कर लेता है उनकी संस्ता जोइन कर लेता है और एक बुलकुल साधरन आदमी की तरह आपको पार्क में मिलेगा साधरन आदमी की तरह गाउं में मिलेगा साधरन आदमी की तरह वो शेहर पे मिलेगा आपको भाउ जी कह के बात करेगा वो जानता है कि उसको क्या करना है क्या ने करना है पर आपको वो प्रधान जी और आपको वो नेता जी और आपको मंतिजी कह के बात करेगा क्योंकि वो जानता है कि इसको पद की भूक है और इसकी भूक सांतना हो जाए कह पूर्व विधायक, पूर्व मंत्री, पूर आईएस, पूर आईपीएस, पूर नेता, पूर्व ये, पूर्व ये, उस पूर्व को हमने क्या करना है, उसका क्या फाइदा हमारे लिए, हमारे लिए फाइदा का है, पर हमारे लोगों को इस पद्वी से पद्वी जाने के बा हुआ है जो पद लेकर बैठा हुआ है यह बावा साब की देड़ है अगर उसमें छमता होती तो बावा साब के सम्विधान से पहले और आरक्ष्णन से पहले पद भी लेकर दिखाता तीन पीडी पहले कोई माई कलाल ऐसा नहीं पूरे भारत में जिसके पिताजी या जिसके ज्यादा सरकाई नौकरी में हो एकाद किसी के हो अंग्रेजों के टाइम में तो हो सकता है कि सिपाई भाई भरती हो कहीं कुछ चपरासी भरती हो कहीं कुछ हो गलती से एकाद कोई कहीं कोई गलती से कोई छुबा छुब के पढ़ गया हो गलती से वैसे कोई केस ऐसा है नह थे, खुद हम विस्वगुरु बुद्ध थे, या चंदगु तो मौरे थे, या उसके बाद अभी पांस साल जो पहले तक है, उसका इतियास तो है, कि हम पूरे देश के मालिक तर राजा थे, पर चार सो पांस साल से और सतर साल पहले तक के इतियास में, कहीं भी हमारा कोई भ करमचारी हमारा नाइंटीवन में था, और बीस लाक में से अभी पांच लाक रह गया है, पंदर लाक रिटायर हो गया है, ये पंदर लाक जो रिटायर लोग हैं, ये जुवा खेलते रहते हैं, ये सराब पीते रहते हैं, बहुत सारे मर भी गए, ये लड़ते रहते हैं, पर अपने लोगों के लिए काम नहीं करते, कब क्योंकि वह बाबु जी है वो पद लेके बेठे हुए है, वो आप उनसे बात करोगे तो वो अपने Spicyam Saat रहेंगे कि मैं दफ्तर में ये था, मैं ये था, मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया, मैंने ये किया, संग के लिए क्या किया, समाज के लिए क्या किया, वो जीरो बटा सरनाटा होता है, वहाँ कोई कुछ नहीं होता, तो इस पद से हमारा फाइदा नहीं हुआ, इस पद से हमा चार आदमियों की बीच में जो हमारे बावा साब ने लेके आए जो उन्होंने MP MLA का दिया इतना तो पता है कि रिजरफ सीट से यही बंदा जीत के एक बंदा आएगा पर वो चार पांच हमारे जो लोग हैं उनको कुता बना के उनके बीच में एक मास्का ठुकड़ा फैंक रिएक तो प्द के रहते हैं यह पद जो फैंक पिचलता है इसे मुख्ट होना चाहिए अगर इससे मुक्त नहीं होंगे तो हम जीत नहीं सकते बुद्दने इस बीमारी को पहचाना और कोई पद नीमनाया ना उनका खुद का पद ना कोई संग नायक, ना कोई सेरापती, ना कोई संग सेरापती, ना ही कोई प्रमुकापद, ना ही कुछ, बुद्ध बहुत समझा थे, उन्हें पता था कैसे चलता है काम, इसलिए उन्होंने कभी भी कोई पद्नी मनाया, वो खुद भी और उको भंते और भिकू बोलते थे, और बाकी लोग भी उनको भिकूर भंते बोलते थे, सब का मामला एक्वल, सारे लोग बरावर, सब सिर्फ सीनियर्टी कहा थी, जो पहले काम सुरू किया जिसने, वो सीनियर, जो पहले आया संग में, और जो बाद में आया, वो उसका जूनियर, जो पहले आया है, वो ज्यादा जानता है, उसक जोड़ के चला जाएगा बात में आएगा तो फिर दौजा से स्टार्ट करेगा उसका अकाउंट नहीं होगा कि उसने पहले काम किया साथ साल छोड़ के क्यों गया इसका मतलब संको समझा नहीं यह सीनियर्टी का जो काम था यह और ने बनाया पर सीनियर्टी के कोई स्पेसल वाले कौनसे भेजने हैं. तो उन्ह penal थेरा और महाथेरा करके नाम दीए ताकि अंतर रहे सीखने वालो में, यह जादा काम के हैं, जादा अम्र के हैं, और यह अभी अभी आए हैं, उनको सामनीर बूला करते थे तो सामने तो कहीं टेंड सिखाने जा नहीं सकता और कहीं छोटा मोटा सिखाना है तो थेरा बेशते थे और कहीं बहुत ज़्यादा लोग को सिखाना है और सीखे सिखाए लोग को सिखाना है तो महा थेरा बेशते थे और जहां इतना लेवल बड़ा है कि महातेरा भी काम नहीं हुआ खुद जाया करते थे क्योंकि वो सिखाया करते थे सबको, वो सबके टेनर थे तो ये बातें वहाँ होती थी इससे पद की परंपरा और पोष्ट की परंपरा हमारे यहां नहीं थी और इत्यास में कभी भी पद और पोष्ट की परंपरा नहीं मिलती ये जो संत जितने भी आये हमारे इन्होंने भी कोई पद पोष्ट की परंपरा नहीं डाली जितने भी हमारे समण संत आये जैसे भी जो ग्यानी और महात्मा जिनको हम बोलते हैं या महामानब बोलते हैं, उन्हों सारे लोगों ने भी कोई पद की और पोष्ट की परंपरा इजाद नहीं की, उन्होंने कोई सिस्टम नहीं बनाया, पर उनके जाने के बाद भिक्कु संग में भी पद पोष्ट आ गए, भिक्कु संग बरवाद हो गया, वहाँ प्रेशिज ने अलग बना लिया, फिर छोटे-छोटे भिक्कु संग बोल गए, संग्ठन ही बन गए, भिक्कु संग्ठन हो गए सारे-सारे, उन्होंने भी सारे वही काम सुरू कर दिये, जो संग्ठन में होते हैं, पदों के लिए जगड़ा होने लगा, मारा-मारी होने लगी, गाली जो दिक्कत आई, वो यह जो हतियार है पद का, इसको वो छोड़ नहीं पाए, इसको समझ नहीं पाए, यह पद और पोश्ट का ऐसा हतियार है, कि अगर आपने किसी संग्ठन को बिगार ना हो, तो उसके किसी एक आदमी से कह दो, अरे आपको तो बनाया नहीं, आप तो ब पर्धानी हुआ, इस प्रधानी के चकर में, लोग रात रात वर जाके अपनी बोटे हासिल करते हैं, ताकि प्रधानी बनी रहे में अचर में, काम के लिए नहीं करना, काम का जगड़ा नहीं है, पोश्ट आ जाए बस, अधिकतर संग्ठनों में पोश्ट लेने के बाद का नहीं होता अगर काम हुआ होता तो आज हम यहां बैठके और रो नहीं रहे होते हम यह बैठके यह बात नहीं कर रहे होते कि हम मारे जा रहे हैं और हमारे बच्चे खत्रे में हैं पद की यह सबसे बड़ी दिक्कत रही तो पद के बात में जो प्रतिष्टा आती है प्रतिष इस्थान, यानि कि हम किसी व्यक्ति को कोई इस्थान दें, उसको इस्थान दें, बरावर का इस्थान दें, और किसी और व्यक्ति के इस्थान पर इस्थान दें, तो प्रतिश्था या प्रतिश्था जो होती है, वो किसी को इस्थापित करने के लिए होता है, आज के समय में इसको बोलते हैं तो किसको इस्थापित करना चाहते हैं और क्यों इस्थापित करना चाहते हैं प्रतिष्टा क्यों करना चाहते हैं किसी की जैसे कहते हैं कि हमने मूर्टी को इस्थापित कर दिया या उसको उसकी प्रतिष्टा हो गई तो हम मूर्टी को कहीं उचे इस्थान पर इस्थापित करते हैं, लोगों का आईवल बनाते हैं, किंद्र बनाते हैं, कि लोग इसको देखेंगे, लोग इसको जानेंगे, लोग इसको मानेंगे, तो यह जो इस्थापना होती है, यह एक बीमारी है, यह जहर है, क्योंकि अगर आप कुछ लोगों को इस्थापित कर हो जाएगी और अगर किसी संख के अंदर एक व्यक्ति की प्रतिष्ठा बनी रहे और बाकियों की जीरों हो जाए तो वो संख नहीं होता फिर वो मनुस्मति आधारित एकल व्यक्ति बाद पर आधारित एक व्यक्ति की संस्ता हो जाती है और ये जो संख्या में कम लोग होते हैं वो हमेशा किसी व्यक्ति को इस्थापित करते हैं उसकी प्रतिष्ठा करते हैं उसका जंजागरण करते हैं उसका चारों तरब बोलबाला करते हैं लोगों के दिमाग में भरते हैं कि ये जो व्यक्ति है यही कर सकता है, यही काम मूर्टियों के लिए भी होता है, यही काम चित्रों के लिए भी होता है, यही काम मरे हुए नायकों के लिए भी होता है, जो मरे हुए नायक हैं, उनके फोटों भी इस्थापित किये जाते हैं, उनकी प्रतिष्टा होती है, फिर इनको बाकाइदा ब संक्र लोगन की धिमाग में डालने कि कि हमारा जो व्यकति है वो बहुत विक्ति bishop और उसका ज्एजेकार करो। करो उसको मानो क्योंकि हम ने स्थापित किया है हम उसकी प्रतिश्था मी हैं हम उसकी शान में हैं हम उसे मानते इसलिए आप भी उसे मानो और जबर जहस्ती एक ऐसे लूले लंगड़े आदमी को जिसने कभी जिंदगी में मैटक ना मारा हो उसको शेर का शिकारी बना के प्रतिष्टा कर देते हैं उसकी प्रतिष्थापित कर देते हैं उसको उसकी महिमा कर देते हैं उसकी गुलगान कर देते हैं और उस गुलगान का हमें मजबूर करते हैं साम दम दर्ण भेच छल कपड़ से हर तरह से या तो उसको टीवी में दिखाके या उसको अकफार में दिखाके या उसका होडिंग चापके या उसका जैकारा करके या उसकी कह कहानिया बताके या उसका चित्र लगाके बस उसको इस्थापित करना है उसकी प्रतिष्ठा इस्थापित करनी है दिमाग के अंदर ताकि हम माने या ना माने पर वो प्रतिष्ठा बनी रहे पर बुद्ध ने इस परतिश्टा को पूरी तैसे खतम कर दिया बुद्ध ने कभी भी अपने आपको इस्थापित नहीं होने दिया पर बुद्ध को मारने के लिए बाद में जो बुद्ध के दुस्मन थे उन्होंने बुद्ध को स्थापित करने लिए बुद्ध की मूर्टिया बनाई और बुद्ध की महीमा की और बुद्ध का जैकान किया गुणगान किया और त्रीपिटक में तो ऐसे ऐसे संदर मिलते हैं कि आदमी त्रीपिटक पे विश्वास करना ही छोड़ दे बुद्ध पे विस्वास करने चोड़ दे यानि जिस बात को बुद्ध मना कर्रहे हैं, वही बात त्रिपिटक में आई हुई है, इसे पता चलता है कि हहां कितनी mix हुई है जो बुद्ध खुद को कहते है कि मैं एक साधरन इंसान हूँ उसको चमतकारिक इनसान करके हजारो वार बताया गया है और लोग पूजा में पता नहीं क्या क्या करते हैं ऐसे गुडगान करते हैं जिस बुद्ध ने अपनी मूर्ती और प्रतिश्थापना के लिए प्रतिश्था की ने मना किया उसी बुद्ध का चाहतरा बड़े बड़े फोटो और होटिंग लगा के प्रतिश्था करते हैं पर बात नहीं मानते बुद्ध की क्योंकि खतम करना है अगर बुद्ध की बात मानते होते तो बुद्ध स्थापित हो जाते उनकी प्रतिश्था हो जाती बात मानने से प्रतिष्टा होती है, मूर्ती स्थापना करने से जैकारा करने से प्रतिष्टा खतम होती है इसलिए हमारे जो लोग हैं, वो लोग जब अपने ही लोगों का जैकारा गुर्णगान करते हैं, उनकी बात नहीं मानते हैं तो उनका काम करते हैं, जो हमसे काम कराना चायते हैं, वो भी यही चायते हैं, कि यह अपने महापरुस की असली जो प्रतिष्ठा है, जो इस्थापना है, जो उनकी विचारों की, जो उनकी आइडियोलोजी की, वो ना करें, और मूर्ती और जैकारे में लग जाएं, आज हमा ना कर रहे हैं, उसकी किस चीज की स्थाप ना कर रहे हैं, हमाई लोग जो प्रतिष्ठा में जाते हैं, वो सरीर में जाते हैं, जूते में जाते हैं, चपल में जाते हैं, उनका कोट कैसा था इसमें जाते हैं, उनका डंडा कैसा था इसमें जाते हैं, उनके किसे कहानियों में जाते हैं पर उनकी आइजिवोजटों की विचार महा पुर्सों के जो होते हैं वो गरम रेथ पर चलने जैसे होते हैं निएंड़ी को 하지 काम को इसलिए विचार को स्थापित नहीं करते हैं तो पृत्तिष्ठा इसलिए हमारे जहर है क्योंकि हम पृत्तिस्थ्ठा करना चाहिए जिसकी प्रतिष्ठा करनी चाहिए विचार की और एडिलोजी की वो ना करके हम व्यक्ति में चले जाते हैं और वो हमारे लिए जहर हो जाती है और वो हमको ही मारती है इसलिए समण संग ने प्रतिष्ठा को बंद कर दिया कि हमें प्रतिष्ठा नहीं करनी है किस तक्ता ऐसी जगे ऐसा कोई structure जिसके चार पैर हो आप तक्त समझ सकते हैं चार पाई समझ सकते हैं बैठ समझ सकते हैं इसको मंच बोलते हैं बेसिकली मंचों का जो उप्योग पुराने समय में होता था जैसा कि यहां पहले भी बताया था कि समझ संग के अंदर मिट्टी का मंच बना लेते थे कोई टीला पर जाके चड़ जाते थे क्योंकि कोई बात कहनी है तो जब बात कहने वाला है तो उसकी आवाज चार पतर पहुंचे माइक तो थे नहीं उस समय तो बात पहुंचे तो थोड़ा ऊपर जाके खड़ा हो या ऊपर जाके बैठे तो उसको और कुछ ना मिले तो उ सुनने वालों को दिखाई ना दे तो सुनने का इंट्रेस्ट खतम हो जाता है। यानि कि कोई व्यक्ति है जो से बोल रहा है जिसे हम संगती लगाते हैं और नीचे बैठके लगाते हैं और नीचे हम सारे बैठते हैं। अगर बोलने वाला कुर्सी पे ना बैठे संग आसन पे ना बैठे तो उसकी बात को आधे से जादा लोग सुनेंगे नहीं क्योंकि वो दिखाई नहीं देता तो एक आध बात सुनेंगे उसके बाद इंट्रेस्ट खतम हो जाएगा। यहाँ भी जो लोग सुन रहे हैं जो मेरा फोटू देख रहे हैं जो मेरे आँखों का और चेहरे का जो हिलना देख रहे हैं उससे उनका अटेंशन बना रह जाता है पर अगर यह फोटू बंद हो जाए और खाली बात आती रहे तो आधे लोगों का जो ध्यान है वो भंग हो जाएगा और वो अपने काम में लग जाएंगे काने धर रखेंगे पर बागी चीज़ें और काम में लग जाएंगी तो अटेंसन पूरा नहीं आएगा तो मंच का इस्तवाल होता था बात को सही तरीके से कहने का सन्नीपात बाहूल में बात को सही बात कहने का जब कोई सभा बैठे जब कोई सम्मिलन हो उसमें कहने का ये मंच का बात हुआ करती थी कि कहने वाला कहे पर कहने वाला कहके वहीं रुख जाए या बात कहे ना और वहीं जम जाए या कुछ ना करना हो और वहीं टंग जाए या वहाँ पर कोई इतनी कुर्सी पढ़ जाए और बीची कुर्सी पर जाकर टंग जाए तो फिर वो मंच नहीं हो जाती फिर तो वो एक तरह से जैसे डांसर लोग होते हैं और उनका समू आता डांस करने के लिए लोग उनका चेहरा देखते हैं उस तरह की हरकत हो जाती है यही काम मंच में बिगड़ गया मंच होती इसलिया थी के लोग अपनी बात करें और बात करके महां से हट जाएं पर लोगों ने देखा के लोग हमको देख रहे हैं हमें अटेंशन मिल रही है सब लोग हमें देख रहे हैं तो अपना थोबड़ा लेके अपना चेहरा लेके वहीं जम जाते अरे बात कही तो निकलो यहां से पर चेहरा दिखा के करोगे क्या पर चेहरे का खेल सुरू हो गया चेहरे का खेल इसलिए सुरू हो गया कि चेहरा हमारा देखेंगे बार बार तो हमको पहचानेंगे हमको पहचानेंगे तो हम प्रतिष्ठित होंगे हमारी प्रतिष्ठापना होगी हम प्रतिष्ठापित होंगे तो हम चुनाम में खड़े होंगे हम चुनाम में खड़े होंगे तो हमारा चेहरा इसके दिमाग में जाएगा और हमारा चेरह इसके दिमाग में गये तो ये हमको बूट देगा, हमको पहचानेगा तो अपरी पहचान करने के लिए मंच पे जम जाते हैं फिर जगड़ा होने लगा मंच का, फिर मंच बड़ी बड़ी बने लगी अब तो ऐसा हो गया है कि सामने बैठने वालों की संक्या कम होती है और मंच पे बैठने वालों की ज़्यादा होती है दिल्ली में ये मंजरम खूब देखते हैं रामले मैदान में मंच पे 200 आदमी होता है और सामने 50 आदमी बैठे रहते हैं ये सब जिगए ड्रामा चला है, बोलने वालों की और मंच पे आने वालों की भीड़ है, पर नीचे बैटके सुनने वालों की भीड़ खतम हो गई, इसलिए हम पतन में चलेगे, मंच को छोड़ने को त्यार नहीं है, मंच के लिए लोग पैसा देते हैं चरा दिखाने के जो आयजग थे, हमारे साथी थे, उन्होंने का जाओ बोलो, मुझे मेरा दमाग गोम गया, देखो बोलने की बीमारी कितनी है, मंच की कितनी है, भाशन की कितनी है, ये बीमारी बहुत बुरी तैसे फैल चुकी है, अगर आपने किसी को मंच पे नहीं बठाया, तो वो आप का दुस्मन हो गया जनम से, और आपने किसी को मंच पे बठा दिया, तो बड़ी मीठी मीठी बात करेगा आपका दोस्त हो गया, ये ठीक ऐसे है कि जैसे सरावी लोग बैठते हैं, अगर आपने किसी को सराव नहीं पूछा तो दुस्मन ही हो गई, और आपने सराव को पू जो होता है आप जानते हैमा मालनी, तो हैमा मालनी का जो नाम है, हैमा उसका नाम और मालनी का मतलब है, माला धरन करने वाली, मालनी का मतलब, और जो माली होता है, वो माला बनाता है, माली माला बनाता है, और मालनी माला पैंती है, माला जो होती थी, वो सरंगार में, यानि सुद्रप्र से और वह अपनी सुंदर्टा से मुहित करती हैं यह प्राकर्टिक गुन हैं जो सन स्वेंबर में जो नारी है वो चुना करती थी उसके हिसाब से पर बाद में जब स्वेंबर खतम हो गए तो उसमें नारियों की चुनने की आजादी खतम हो गई जब यहां पित सतात्मक लोग आगे और यहां पर यरुसलम से लोग आगे मद्धेशिया से लोग आगे जहां प पर वो चाहेंगी वैसा उन पर रीजे और देखे ये माला का काम होता था माला अपने आपको भीड से अलग दिखाने के लिए महिलाएं पैना करती थी और वो मालाओं को बालों में भी लगाती थी गले में भी पैनती थी हाथ में भी पैनती थी बाजू में भी पैनती थी ये मालाओं का थारू को खुद माला बनाए करतेती थी या माला खैदा करती थी माली से. पर यहाँ तो पुरूस भी अपने आपको इस मसल दिखाने के लिए और तो जैसा संगार करने लगे और ये पनपरा बढ़ने लगी और ये पनपरा इतनी बढ़ गई कि मालाओं के जगड़े होने लगे और माला नोटों की बने लगी माला जो अंजीर की बने लगी माला इलाची की बने लगी माला बहुत बड़ी बड़ी बने लगी इतनी बड़ी बड़ी माला बने लगी कि दस वीस लोग उसके अंदर आ जाएं दो चरह आदमी से तो माला उठे ना जितनी मोटी और जितनी बड़ी माला उतना बड़ा प्रतसन उतना बड़ा धिकार उतनी बड़ी वहवा उतनी बड़ी पतेष्टा माला के लिए जगड़े होने लगे अगर माला आपने मंच पर किसी को बलाया اور उसको माला नहीं पेलाई और किसी और को माला पेला दी तो जीवर्म भरका दुस्मन हो गया हमारे गले में माला नहीं डाली औरों के गले में माला डाली तो वो माला के जगड़े होने लगे और माला जगड़े का कारण बन गई ये जगड़े का कारण जो दूसरे लोग है और उन्हें इसका फाइदा उठाया वो क्या करते हैं एक के गले में माला डालते है एक किमने डालते हैं उन दोने में जखड़ा हो जाता है उनका काम बन जाता है तो माला की बीमारी पी सुछ समझ में आई ये सारी की सारी बीमारियां पहले नहीं थी आप अगर ध्यान दोगे तो बुद्ध की स्टेचुपे आज भी गले में माला नहीं पड़ती है क्योंकि बुद्ध ने कभी गले में माला नहीं पड़वाई इसलिए कोई माला उनके यहां नहीं कोई भिकुने कभी माला नहीं पड़वाई इतने बले-बले टीचर हुए पूरा समाज बदल दिया पर माला नहीं पहनी कभी कभी विसेश अधिकार या विसेश दिखावा नहीं कि इसलिए ये भी सिस्टम खतम कर दिया गया तो पूरे संग के अंदर से जो पद, पतिष्टा, मंच और माला है ये सारे की सारी चीजें खतम की गई और इनको खतम करने से बड़े लाब हुए उससे लाब ये हुआ कि संग में जो टूट-फूट होनी होती है उसकी स्पीड बह होना चाहिए था इनके पीछे वो बंध हो गया क्योंकि जितने भी कायकरम होते हैं उन कायक्रम में सत्कार का कायी कर्म दो-दो घंटे चलता है लोगों का जिसका आपने मंच पे बुला के पटका नहीं दिया माला नहीं दी गमच्छा नहीं दिया बुके नहीं दिया सदकार नहीं किया मोमेंटो नहीं दिया उसका नाम नहीं बोला उसकी प्रसंसा नहीं की उसकी प्रतिष्ठा नहीं की वो नाराज हो गया आप से अगली वार आपको डोनेशन नहीं देगा और लोगों से आपकी बुराई भी करेगा तो जिसका चेहरा दिखाई देता है आए जग को उसी को ब्रा लेता है सारे जितने भी हमारे कायक्रम होते हैं सारे कायक्रम ऐसे हैं एक एक डिटल घंटे बस उनका सतकार होता रहता है अच्छा उनका सतकार होता है और नीचे वालों का दुदकार अपने आप हो जाता है उपर वाले मंचवे बैठते हैं तो वो उनके सामने जो बैठते हैं वो अपने आप नीचे हो जाते हैं जिसको वहां माला मिलती है माला वाले विसेश हो जाते हैं और बिना माले वाले जो नीचे बैठे हुए हैं वो सारे सारे सामाने हो जाते हैं जितने भी लोग उपर पद लेके बैठ बैठे रहते हैं वो अधिक पाशन जब देते हैं तो उंचनीच के लिए कि हमारे साथ उंचनीच हो रही है। तुम खुद उंचनीच करते हो मंचों पे बैठ बैठ के जब तुम खुद उंचनीच करते हो किसी का सतकार करके और बाकियों का दुदकार करके जब तुम खुद उंचनीच करते हो किसी को स्थापित करके और बाकियों की स्थापना खतम करके और जब तुम खुद ये साथ ये खेल खेलते हो, उसे कौन रोएगा, उसे कौन कहेगा, वो तुम्हारा अधिकार हो गया, और जो दूसरा करे उसके लिए तुम रोते हो, ये डəbile policy नहीं चलेगी, इसलिए संघ के अंदर डəbile policy नहीं चलती, इसलिए संघ के अंदर एक ही काम चलता है, और ये प सोचों के हमने जिन्दी भर काम सरकारी गॉर्रमेंट का किया और अब संग में आके हम अपने आपको इस्थापित कर लेंगे। इतना फाल तो नहीं है संग भाई। बहुत रेयर है। बहुत उचा है इसका। उचा मत्था उचिसान संग की पहचान है। सब समस्ता है संग। आप जमीन पे बैठ सकते हैं आपने सपकारी काम किया अच्छा किया आपने language पा ले सब यह पर संग के लिए क्या किया पर सुसायाटी ये प्रिस्ताब संग में आया और संग ने इसको बहुत जल्दी पायत कर दिया कि बीमारी जितना जल्दी कट जाए उतना अच्छा है और ये बीमारी का कटी संग सुख हो गया और संग बढ़ने लगा क्योंकि जब मन में ही पद नहीं है जब मन में ही प्रतिष्टा की बात जब यहां होगी ही नहीं तो यहां वही आएगा जो इसको समझेगा जो जानेगा इसनलिए संगों के अंदर ना मरा होती है ना पद होती है कोई कह सकता है कि काय करम लगता है तो वहाँ तो मंच नहीं लगाते क्योंकि मंच का मतल crushing करने के लिए वहां बैठाएं उनका ज्यखरा लगाएं उनका सथकार करें उनको बात करें वहां हम बैठते हैं मंच हमारे सारे संगी बैठते हैं बलकर महिना है और बच्चे सबसे क्योंकि हम उसको मंच की तरह इस्तमाल नहीं करते हैं हम किसी को स्थापित करने के लिए सब को चुप करके उनकी वहावा करने के लिए काम नहीं करते हैं वह हमारे मिलने जुलने का स्थान है वह हमारी संगति का स्थान है वह हमारा पारवरिक संगति का स्थान है जो हम काम करत इसलिए जगे का स्थमाल करते हैं पर जिनको संग में अपनी बात कहनी है वह संग आसन पर अपना इस्टूर लगागे बैठ जाते हैं कुरसी तो कुरसी लगागे बैठ जाते हैं थोड़े से उंचे करना पड़ता है उनको ताकि वह सब को दिखाई देते रहें बस इसलिए और वहां जितनी भी व्यस्ता होती है पुरारे नियम के अनुसारी होती है अपना व्यक्ति आता है जो भी जिसका नाम पुकरा जाता है वहाता है और सिधा चालू होजाता है कहीं कोई उसका जैकारा वैकारा नहीं होता नाम बुलाया एनाउंसर ने सीधा आएगा संग का जो उसे सब्यक्ट मिला है वो बोलेगा और बोलके जितना टाइम उसको होता है उसे पहले पता होता है बोलता है और चला जाता है संग असन खाली फिर दूसरे आते हैं परिवार के साथ आते हैं तो ये जो सिधान्त जो पुराने पुराने हैं और जो बुद्ध ने डबलब की और बुद्ध से पहले जो समण संग में डबलब हुए और यही सद्धान्त सारे के सारे चलते हैं जो समधान के अंदर भी चलते हैं लोग सवा में किसी का जैकारा नहीं होता लोग सवा जो बैठती है तो वहां कोई इस्थापना करने के लिए नहीं बैठती वहां कोई बंच नहीं होता वहां कोई माला नहीं होती महां कोई ऐसा कोई नहीं होता कि वहां सब लोग का एक समयधानिक पद होता है जो विस्ता चलाने के लिए टेंपरेरी होता है वो टेंपरेरी पद होते हैं किसी का परमन नहीं होता और सारे लोग अपने नियम के हिसाब से बैठते हैं सब लोग की सीनियरी के हिसाब से बैठते हैं जो बहुत सीनियर होते हैं जो बहुत जूनियर हो गुष्ट है और जो है वोений है और वही सिट्रम चलता था है इसलिए यह हैं यह नियम सबसे बहतिन के मैं वैसे तो दस के दस नियम बहतिन है पर बीमारी काटने का यह नियम शबसे बहतिन है इस होगा ना पद होगा ना प्रतिश्टा होगी कि अ plants माला होगी जो कुछ वक्त में मैं कहीं कोई तुटी हुई हो तो संघ मुझे माफ करे, संघ मुझे माफ करे, संघ हंग नमामी, संघ हंग नमामी, संघ नमामी, जय भीम नमब्द्धायoking